नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for all. This is Manish Rai. आज एक बार फिर से वर्ग दस और वर्ग बारह के बच्चों के लिए प्रस्तुत है बोर्ड मॉडल क्वेश्चंस। आज की वीडियो में बच्चों आपको फिर से बीस वाक्य मिलेंगे और प्रत्येक वाक्य के चार चार विकल्प मिलेंगे। चार विकल्पों में एक विकल्प सही होगा, उसी विकल्प को चुनना है। इससे कि पहले, इससे पहले कि मैं खाली स्थानों में भरना शुरू करूँ, आप लोग बच्चों स्वयं एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप स्वयं भरें और भरिए, देखिए, समझिए, परखिए कि आपकी परीक्षा की तैयारी कैसी है, आपकी अंग्रेजी की जानकारी कैसी है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। अगर स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे तो कृपया भरना शुरू कीजिए। जी बच्चों, अगर स्क्रीनशॉट ले लिए हों तो भरना शुरू कीजिए। कुल बीस वाक्य हैं, बहुत ही कॉमनली आस्क्ड क्वेश्चन है, ये बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो मुझे उम्मीद है आप लोग कर रहे होंगे। अब आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। बच्चों कहते हैं यू लाइक योर ब्रदर, यानी अपने भाई की तरह आप भी क्या हैं, ओबेडियंट हैं, आज्ञाकारी हैं। तो बच्चों नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन और नंबर चार जो वाक्य है ना, ये एक प्रकार के हैं। इनके संबंध में मैं कहना चाहूँगा कि जब कभी भी दो सब्जेक्ट को like, unlike, and not, as well as, together with, along with, including, excluding से जोड़ा या अलग किया जाए। जी, जब दो सब्जेक्ट्स को like, unlike, as well as, and not, along with, together with से जोड़ा या अलग किया जाए ना, तो क्रिया जो होती है वो अपने से सबसे दूर वाले सब्जेक्ट के हिसाब से होती है। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे एक ब्रदर है और यहाँ पे क्या है, यू है। तो यहाँ पे खाली स्थान भरना है ना, तो इसके सबसे दूर देखेंगे क्या है बच्चों, यू है। तो यू क्या है, प्लूरल है, तो हमारी क्रिया भी क्या होगी, प्लूरल होगी, इसलिए यहाँ पे आर होगा। अक्सर बच्चे करते क्या हैं, अक्सर बच्चे देखते हैं ना कि यहाँ पे ब्रदर है, तो ब्रदर दे करके सिंगुलर वर्ब का प्रयोग इज कर देते हैं, जो कि गलत है। जब दो सब्जेक्ट्स को लाइक से हम जोड़ें ना, तो लाइक के पहले देखना है, यानी खाली स्थान के दूर देखना है, तो दूर क्या है, यू है, तो यू के हिसाब से यहाँ पे क्रिया का प्रयोग आर होना चाहिए, ब्रदर के हिसाब से इज नहीं होना चाहिए। उसी प्रकार से दूसरा कहता है she as well as I, खाली स्थान फिश वेरी मच, यानी वह और उसके साथ साथ मैं भी मछली को बहुत पसंद करता हूँ। तो देखिए दो सब्जेक्ट हैं, सी है और आई है, और इसको मैंने जोड़ा कैसे है, एज वेल एज से। तो खाली स्थान के हमें ठीक दूर देखना है, तो खाली स्थान के दूर क्या है, सी आया हुआ है, तो सी क्या है, सिंगुलर है, इसलिए हमारी क्रिया भी सिंगुलर होगी, लाइक्स होगा। She as well as I likes fish very much.
बच्चों, अगर यहाँ पे, अगर यहाँ पे आई देख करके आप लाइक भर देना तो ये आपके हिस्से की भूल होगी। यहाँ पे रियल सब्जेक्ट I नहीं है, बल्कि एज वेल एज के पहले सी आया है, वह रियल सब्जेक्ट है, इसलिए यहाँ पे क्रिया लाइक्स हो जाएगी। बच्चों, तीसरा कहता है कि सी एंड नॉट आई. देखिए यहाँ बच्चों सी और आई को एंड नॉट से मैंने जोड़ा है ना, तो जब एंड नॉट से दो सब्जेक्ट को जोड़ते हैं ना तो क्रिया अपने से सबसे दूर वाले के हिसाब से, तो यहाँ पे क्रिया के सबसे दूर क्या है, सी है, तो सी के हिसाब से यहाँ पे हैज का प्रयोग होगा। यहाँ पे आई देख करके आप हैव का प्रयोग न करें, क्यों? क्योंकि आई सब्जेक्ट नहीं है, इस वाक्य का सब्जेक्ट सी है। She and not I has done this, यानी उसने इस कार्य को किया है, एंड नॉट आई, मैंने नहीं किया है। नंबर चार कहता है the teacher with all the students. देखिए बच्चों, यहाँ पे टीचर और स्टूडेंट्स को मैंने विथ ऑल से जोड़ा, विथ से जोड़ा, तो जब दो सब्जेक्ट को विथ से भी जोड़ते हैं ना तो क्रिया जो होती है वो खाली स्थान से दूर, तो खाली स्थान से दूर क्या है, टीचर है। टीचर क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर है, इसलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, was. The teacher with all the students was present, यानी अपने सभी विद्यार्थियों के साथ साथ शिक्षक भी उपस्थित थे। तो स्टूडेंट्स दे करके वेयर का प्रयोग नहीं करें बच्चों, स्टूडेंट सब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट क्या है, द टीचर है। क्यों है? क्योंकि जब दो सब्जेक्ट को and not, like unlike, along with, together with, as well as जोड़ते हैं ना, तो क्रिया अपने से सबसे दूर वाले सब्जेक्ट के हिसाब से सिंगुलर या प्लुरल होती है, तो दूर टीचर है इसलिए वाज हो जाएगा। नंबर पाँच कहता है कि मेनी क्रिमिनल, बच्चों याद रखिएगा कि मेनी के बाद आने वाला नाउन भी प्लुरल होता है और क्रिया भी प्लुरल होती है। जी बच्चों, मेनी के बाद आने वाला नाउन भी प्लुरल, क्रिया भी प्लुरल। देखिए मेनी के बाद क्रिमिनल्स प्लुरल आया, अतः क्रिया भी प्लुरल होगी, हैव होगा। Many criminals have been arrested, बहुत सारे अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है। लेकिन बच्चों जब मेनी के बाद ए आए ना तो नाउन भी सिंगुलर और क्रिया भी सिंगुलर, याद रखिएगा मेनी के बाद आने वाला नाउन प्लुरल होता है, क्रिया भी प्लुरल होती है। लेकिन जब मेनी के बाद ए आए ना तो उसके बाद नाउन भी सिंगुलर और क्रिया भी सिंगुलर, तो यहाँ पे हैज होगा, many a mobile has been stolen. सात कहता है फ्यू वर्कर्स, जब फ्यू दिखे ना तो फ्यू के बाद आने वाला नाउन भी प्लुरल होगा और आने वाली क्रिया भी प्लुरल, याद रखिएगा फ्यू के बाद आने वाला नाउन भी प्लुरल और क्रिया भी प्लुरल, इसलिए सात का आर होगा, few workers are on duty today. उसी प्रकार से बच्चों आठ है, जब भी वाक्य सब्जेक्ट के रूप में बोथ आए ना, बोथ, तो हमेशा क्रिया प्लुरल होती है। तो both of the clerks were honest. देखिए बच्चों बोथ ऑफ द, जब भी बोथ आए ना तो उसके बाद आने वाला नाउन भी प्लुरल होता है और क्रिया भी प्लुरल होती है, इसलिए आठ में हमने वेयर कर दिया।
नौ दस ग्यारह पे गौर कीजिए, ये समझने वाली बात है। नंबर नौ, नंबर दस और नंबर ग्यारह। मैंने पूर्व के वीडियो में बच्चों बताया है कि यदि वाक्य की शुरुआत देयर से हो और खाली स्थान को भरना हो ना, तो खाली स्थान के ठीक बाद देखिए आने वाला नाउन या प्रोनाउन सिंगुलर है तो क्रिया सिंगुलर होगी, प्लुरल है तो प्लुरल होगी। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे खाली स्थान है, इसके ठीक करीब देखिए तो देयर से कोई मतलब नहीं है, फाइव पेन्स है। तो जो फाइव पेन्स क्या है, प्लुरल नाउन हो गया तो हमारी क्रिया प्लुरल होगी तो आर होगा। Are there five pens in your bag, क्या आपके झोले में पाँच कलम है। और दस देखिए, देयर खाली स्थान two elephants in my village, तो खाली स्थान के बाद देखिए क्या है, टू एलिफेंट्स क्या है बच्चों, प्लूरल है तो क्या हो जाएगा, वेयर हो जाएगा। There were two elephants in my village, यानी मेरे गाँव में दो हाथी थे। उसी प्रकार से ग्यारह देखिए, देयर वाला मामला है तो फिर खाली स्थान के बाद देखिए एनी पेन, पेन क्या है, सिंगुलर है तो क्रिया सिंगुलर होगी। Is there any pen in your pocket, क्या आपके जेब में कोई कलम है। तो बच्चों देयर वाले वाक्य में खाली स्थान के ठीक बाद देखिएगा और उसके हिसाब से क्रिया का प्रयोग कीजिएगा। बारह कहता है यू खाली स्थान my friend an honest boy. यहाँ पे बच्चे my friend देख करके इज का प्रयोग कर देंगे जो कि गलत है। यहाँ पे बच्चों my friend जो है ना नाउन इन एपोजिशन है। जी बच्चों, जब वाक्य में नाउन इन एपोजिशन आए तो उसके पहले आने वाले प्रोनाउन को देखिए, तो प्रोनाउन क्या है, यू है, इसलिए यहाँ पे क्रिया का प्रयोग आर होना चाहिए। You my friend are an honest boy, यानी मेरे मित्र तुम एक ईमानदार लड़के हो। जब भी नाउन इन एपोजिशन है ना, तो नाउन इन एपोजिशन के पहले आने वाला नाउन या प्रोनाउन वाक्य का रियल सब्जेक्ट होता है और उसी के हिसाब से क्रिया का प्रयोग किया जाना चाहिए, तो बारह में आर होगा। तेरह गौर कीजिए, चौदह बच्चों द फॉलोइंग, यानी द फॉलोइंग से अगर वाक्य की शुरुआत हो ना तो खाली स्थान के बाद देखिए, अगर नाउन सिंगुलर तो क्रिया सिंगुलर, नाउन प्लुरल तो क्रिया प्लुरल। तो द फॉलोइंग से तेरह नंबर शुरू है और ये कहता है द वेदर रिपोर्ट, तो ये सिंगुलर है तो यहाँ पे सिंगुलर वर्ब होगा। लेकिन चौदह में यहाँ कर रहा है द फॉलोइंग खाली स्थान द न्यू रूल्स, तो न्यू रूल्स क्या है, प्लूरल है, इसलिए क्रिया प्लूरल होगी। यानी जब किसी वाक्य की शुरुआत द फॉलोइंग से हो ना और वाक्य में खाली स्थान हो तो खाली स्थान के बाद देखिए नाउन सिंगुलर तो क्रिया सिंगुलर, नाउन प्लूरल तो क्रिया प्लूरल। वही कारण है कि तेरह में वेदर रिपोर्ट सिंगुलर तो मैंने इज किया और चौदह में न्यू रूल्स प्लूरल है तो हमने आर किया। नंबर पंद्रह देखिए बच्चों, नंबर पंद्रह कहता है कि मिजल्स खाली स्थान इज सीरियस डिजीज। मिजल्स क्या है, एक खतरनाक बीमारी है। तो मिजल्स के अंत में एस दे करके बहुत सारे बच्चे इसे प्लूरल समझ जाते हैं और आर का प्रयोग करते हैं, आप नहीं करें। मिजल्स क्या है, डिजीज़ है, और डिजीज़ का नाम हमेशा क्या होता है, सिंगुलर होता है, इसलिए हम ईज करेंगे। Measles is a serious disease. बच्चों सिक्सटीन देखिए, नो न्यूज़ खाली स्थान गुड न्यूज़, यानी जब कोई समाचार नहीं आए ना तो समझिए समाचार बढ़िया है। तो न्यूज के अंत में एस दे करके बच्चे इसे प्लूरल मान बैठते हैं और प्लूरल वर्ब का प्रयोग करते हैं। मैं बताऊं आपको कि न्यूज हमेशा सिंगुलर होता है, इसलिए इसके साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाना चाहिए, इसलिए सोलह में भी इज होगा।
सत्रह कहता है your trousers very loose, आपके जो ट्राउजर्स हैं ना बहुत ढीले हैं। तो बच्चों ट्राउजर्स कहिए, आ, वो स्लीपर्स कहिए, शूज़ कहिए, पजामाज कहिए, स्पेक्टिकल्स कहिए, ग्लासेस कहिए, टोंग्स कहिए, इनके दो हिस्से होते हैं, तो ये हमेशा प्लुरल होते हैं, इनके साथ हमेशा प्लुरल वर्ब का प्रयोग किया जाना चाहिए। तो ट्राउजर्स प्लुरल है इसलिए यहाँ पे आर होगा, your trousers are too loose. लेकिन अठारह में देखिए, a pair of new trousers, जब भी बच्चों ट्राउजर्स के पहले, पैंट्स के पहले, शूज़ के पहले, स्पेक्टिकल्स के पहले, ग्लासेस के पहले, टोंग्स के पहले ए पेयर ऑफ आ जाए ना तो क्रिया सिंगुलर होगी। जी ट्राउजर्स है तो क्रिया प्लुरल होगी, लेकिन उसके पहले ए पेयर ऑफ लग जाए ना तो क्रिया सिंगुलर होगी। तो a pair of new trousers has been bought, इसलिए अठारह में ए होगा। और उन्नीस कहता है टू एंड टू, जब गणितीय बच्चों अंकों का प्रयोग हो तो हमेशा क्रिया सिंगुलर होती है। क्रिया को प्लुरल भी कर सकते हैं, जब दो अंकों को जोड़ा जाए तो क्रिया सिंगुलर भी हो सकती है और क्रिया प्लुरल भी हो सकती है, लेकिन आप सिंगुलर वर्ब को प्रेफर करेंगे। तो two and two is four, दो और दो चार होते हैं, चार और चार आठ होते हैं, four and four is eight. याद रखिएगा बच्चों, three from five gives two, पाँच में से तीन गया, बच गया दो। तो जब दो संख्याओं के बीच क्रियाकलाप करना हो ना तो क्रिया प्लुरल भी हो सकती है, क्रिया सिंगुलर भी हो सकती है, लेकिन सलाह है कि आप सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करें, इसलिए मैंने उन्नीस में इस किया। और बीस कह रहा द पुलिस खालिस्तान कॉट the thief, police ने चोरों को क्या कर लिया है, पकड़ लिया है। तो पुलिस देखने में सिंगुलर है, लेकिन सेंस में बच्चों क्या है, प्लुरल है। पुलिस जो है देखने में भले सिंगुलर है, लेकिन बच्चों एक प्लुरल नाउन के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। तो जब पुलिस प्लुरल है तो क्रिया भी प्लुरल होगी। तो चूंकि कॉट है तो वाज वेयर तो होगा नहीं, हैज है में से एक चलेगा, तो द पुलिस प्लुरल है तो हमारी क्रिया भी प्लुरल होगी, इसलिए हम यहाँ पे डी हैव भरेंगे। तो ये थे आज के बीस वाक्य बच्चों। एक बार, दो बार, तीन बार वाक्यों को देखें। और मैंने पहले ही कहा ना कि आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीनशॉट लेकर के स्वयं कीजिए। स्वयं के करने से ना आपको अपनी परख करने का मौका भी मिलेगा और फिर आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस भी ग्रो करेगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस भी आपका ग्रो करेगा, है ना। और उससे और इस प्रकार के वीडियोस देखने और इस प्रकार के होमवर्क करने की ललक आप में बढ़ेगी। तो अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों से भी शेयर करें और इस वीडियो को समाप्त करने से पहले मेरे साथ जय हिंद।